हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम हमारे fundamental right, right to equality के Article 15 को डिटेल में कवर करेंगे। आज जब हम हमारे देश के लीडर्स की तरफ देखते हैं तो हमें समझ में आता है कि जो हमारे लीडर्स हैं उनमें से कोई एस सी एस टीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है, कोई सिर्फ ओ बी सीज़ का झंडा उठा के बैठा हुआ है, कोई हिंदूज़ की बात कर रहा है, तो कोई सिर्फ मुसलमानों की। ऐसे में जब इन लीडर्स को सत्ता मिलती है या कहें कि जब ये पावर में आते हैं तो ये संभव है कि ये लीडर्स सिर्फ एक सेक्शन ऑफ सोसाइटीज़ के लिए बायस्ड हो सकते हैं, जिसकी वजह से एक मेजर प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है। और वो प्रॉब्लम हम एक एग्जाम्पल से समझेंगे। मान लो सत्ता में कोई एक ऐसा लीडर आ जाए जो सिर्फ हिंदुओं की बात करता है, तो होगा क्या कि आपको अपने आसपास के स्कूल्स और हॉस्पिटल्स पर ऐसा लिखा हुआ मिल सकता है कि ये स्कूल या ये हॉस्पिटल सिर्फ हिंदुओं के लिए है। इसी के साथ साथ रोड्स पर भी आपको ऐसे बोर्ड्स दिखेंगे जहाँ पर लिखा होगा कि यहाँ सिर्फ हिंदू चल सकते हैं। यानी जो पार्टी सत्ता में होगी वो ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक फैसिलिटीज़ जैसे कि government schools, hospitals, roads, government parks etcetera, ये सब अपनी कम्युनिटी, कास्ट या रिलीजन को ही मुहैया कराएगी। इस तरह की स्थिति उत्पन्न ना हो, इसी के लिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने Article 15 हमें दिया है। Article 15 सरकार को कहता है कि जब आप इन पब्लिक फैसिलिटीज़ जो स्टेट स्पॉन्सर्ड हैं या फिर जिनमें स्टेट की पार्टनरशिप है, ऐसी फैसिलिटीज़ जब आप लोगों को मुहैया कराएंगे तो उस समय आप रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ से रिलेटेड कोई भी कंडीशन नहीं रख सकते। इसीलिए कोई भी पार्टी पावर में हो, स्कूल हो या रोड, जो भी बनता है सबके लिए होता है, किसी एक स्पेशल सेक्शन ऑफ सोसाइटी के लिए नहीं। इसका मतलब Article 15 ये कहता है कि स्टेट जो है वो सिटीजन्स को रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स या फिर प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पर डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकता। बट इन पांच ग्राउंड्स के अलावा अगर स्टेट चाहे तो किसी दूसरे क्राइटेरिया के बेस पर डिस्क्रिमिनेशन कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल, आपने किसी किसी रोड पे ये लिखा हुआ देखा होगा कि यहाँ पर बड़े वाहन अलाउड नहीं है, तो ये तो डिस्क्रिमिनेशन हुआ, बट ये डिस्क्रिमिनेशन अलाउड है क्योंकि Article 15 सिर्फ रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स या फिर प्लेस ऑफ बर्थ से रिलेटेड डिस्क्रिमिनेशन को डिसअलाउ करता है। बट ये तो बात हुई स्टेट डिस्क्रिमिनेशन को रोकने की, बट पब्लिक प्लेस में सभी की सभी फैसिलिटीज़ गवर्नमेंट तो प्रोवाइड नहीं करती है। जगह जगह प्राइवेट स्कूल्स हैं, शॉप्स हैं, रेस्टोरेंट्स हैं या फिर प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी हैं। क्या ये अलाउड है कि एक रेस्टोरेंट का मालिक अपने रेस्टोरेंट के सामने एक बोर्ड लगा दे कि भैया मैं सिर्फ अब से मुसलमानों को ही खाना खिलाऊंगा? क्या ये अलाउड है?
जी नहीं, रेस्टोरेंट का मालिक ऐसा नहीं कर सकता है क्योंकि Article 15 उसको ऐसा नहीं करने देगा। Article 15 कहता है कि शॉप्स, पब्लिक रेस्टोरेंट्स, होटल और पब्लिक एंटरटेनमेंट वाली जितनी भी जगह हैं, ऐसी जगहों पर रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स या फिर प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाना चाहिए, इवन दो ये प्राइवेट इंडिविजुअल्स की प्रॉपर्टी ही क्यों ना हो। तो ये बात तो साफ हो गई कि Article 15 जो है वो स्टेट और प्राइवेट इंडिविजुअल्स दोनों पर अप्लाई होता है। किसी को भी रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स या फिर प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पर डिस्क्रिमिनेट करने की इजाज़त नहीं है। लेकिन जहां एक तरफ Article 15 इन पांच ग्राउंड्स पर डिस्क्रिमिनेशन को रोकता है, वहीं Article 15 ही स्टेट को प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन करने की इजाज़त भी देता है। यानी Article 15 से रिलेटेड एक्सेप्शंस की बात हो रही है। अब ये समझना ज़रूरी है कि ये प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन एक्चुअली में होती क्या है और इसकी ज़रूरत क्या पड़ी है। देखो, हमारे देश में ऐसे कई सेक्शंस हैं जिन्हें सदियों से सप्रेस किया गया है, जिसके कारण ये लोग हमारी सोसाइटी के दूसरे सेक्शन से काफ़ी ज़्यादा पिछड़ गए हैं। इसीलिए हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि ये भी स्टेट की ही जिम्मेदारी है कि इंडियन सोसाइटी में जो ग्रुप्स हिस्टोरिकली डिसएडवांटेज रहे हैं या फिर इवन आज की डेट में जो ग्रुप्स डिसएडवांटेज पोजीशन में हैं, उनकी तरफ स्टेट एक हेल्पिंग हैंड बढ़ाए और उन्हें भी समाज में बराबरी पर लेकर आए। तो अब हमारे सामने प्रश्न ये है कि कौन से ऐसे सेक्शंस ऑफ सोसाइटी हैं जिन्हें प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन की ज़रूरत है। तो ये सेक्शंस हैं women, children, S C S Ts और ऐसे नागरिक जो दूसरे लोगों से सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड रह गए हैं। तो ये तो तय हो गया कि स्टेट की ये भी जिम्मेदारी है कि इन लोगों को मेन स्ट्रीम में लाया जाएगा कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स देकर, ताकि ये भी समाज में बराबरी पर आके खड़े हो जाएं। बट अब क्वेश्चन ये भी है कि इनको किस तरह की मदद चाहिए, स्टेट इनको किस तरह की मदद दे सकता है। तो स्टेट जो है वो काफ़ी कुछ कर सकता है, जैसे कि विमेन के लिए लोकल बॉडीज़ में पंचायत, म्यूनिसिपैलिटीज़ या फिर ब्लॉक लेवल के जो चुनाव होते हैं उनमें महिलाओं के लिए कुछ सीट्स रिजर्व कर सकता है ताकि महिलाओं की पॉलिटिक्स में हिस्सेदारी बढ़े। इससे विमेन एम्पावरमेंट होगा और बच्चों के लिए फ्री एजुकेशन दी जा सकती है। इसके अलावा एस सी एस टीज़ और socially and educationally backward classes के लिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में रिजर्वेशन दिया जा सकता है, फ़ीस कम की जा सकती है। तो अब आपको समझ में आ रहा होगा कि Article 15 जो है वो एस सी एस टीज़ और ओ बी सीज़ को मिलने वाला जो रिजर्वेशन है उसका फाउंडिंग स्टोन है। पूरा का पूरा जो रिजर्वेशन का फाउंडेशन है वो Article 15 पे है। आज हमारे देश में हर एक सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा फंडेड एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में 7.5% सीट्स शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए रिजर्व्ड है, 15% सीट्स शेड्यूल्ड कास्ट के लिए रिजर्व है और 27% सीट्स ओ बी सीज़ के लिए रिजर्व्ड है। तो ये क्या है? ये बेसिकली प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन ही तो है जो Article 15 से हमें मिलता है।
और Article 15 का ये काइंड ऑफ देखा जाए तो एक एक्सेप्शन है। इसके अलावा यहाँ पे मज़ेदार बात ये है कि जो ओबीसीज़ हैं यानी अदर बैकवर्ड क्लासेस में जो कुछ ऐसे सेक्शंस भी होंगे जो एडवांस हो चुके हैं यानी मुख्य धारा से जुड़ चुके हैं, और एक बड़ा सेक्शन ऐसा भी होगा जो अभी भी बैकवर्ड है। तो ओबीसीज़ के जो एडवांस सेक्शन है उनको क्रीमी लेयर कहा जाता है और इन्हें रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलता, यानी ओबीसीज़ के सिर्फ उस सेक्शन को रिजर्वेशन मिलता है जो कि अभी भी बैकवर्ड है। आसान भाषा में हम लोग ये भी कह सकते हैं कि जो लोग अच्छी पोजीशन पर पहुंच गए हैं उनके बच्चों को क्रीमी लेयर कहा जाएगा और क्रीमी लेयर को रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। मान लीजिए आप ओबीसी कैटेगरी को बिलोंग करते हैं और आगे चल के आप आईएएस ऑफिसर बन जाते हैं, तो आपके बच्चों को क्रीमी लेयर का पार्ट माना जाएगा और इस तरह आपके बच्चों को रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलेगा। इसके अलावा क्रीमी लेयर इस बात पर भी डिपेंड करता है कि आपके जो पिताजी हैं वो कितना कमाते हैं। अगर आपके फादर की एनुअल इनकम 6 लाख रुपए से ज़्यादा है तो आप ऑलरेडी क्रीमी लेयर के पार्ट हैं, तो आपको अभी भी रिजर्वेशन नहीं मिल सकता है। और हाँ, जब हम रिजर्वेशन की बात कर रहे हैं तो हमें रिजर्वेशन के बारे में ये भी जान लेना चाहिए कि रिजर्वेशन कोई गरीबी हटाओ प्रोग्राम नहीं है, ये गवर्नमेंट का सोशल जस्टिस प्रदान करने का तरीका है। तो इसी के साथ हमने Article 15 और उसके एक्सेप्शंस को कवर कर लिया। नेक्स्ट वीडियो में हम Article 16 को कवर करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.